अरे अरे मैडम सुनिये, ये कैब मेरी है हाँ तुम मैंने कब कहा कि मेरी कैब है, तुम्हारी है अरे मेरे कहने का मतलब है कि ये कैब मैंने बुक की है ओ सॉरी, मैंने लेट हो रही हूँ तो मैं क्या इस कैब में जा सकती हूँ देखिए मेंड़ एक काम करते हैं पहले ड्राइवर में को में लोकेशन पर ड्रॉप कर देगा उसके बाद आपको आपकी लोकेशन पर छोड़ देगा अ नहीं नहीं ऐसे इंजान के साथ न मैं ट्रैवल नहीं करती हूँ सॉरी अच्छा तुगह ड्राइवर आपके मामा का लड़का है नहीं क्यों तो फिर तुम कैस के साथ अकेली जाओगी गया मैं जाओँगे इसके साथ इससे तुम्हें कर लेना देना मैं भी जखता हूँ कैसे जाओगे तुम मैं जाओँगी और मैं भी देखते हूँ तुम मुझे कैसे रोखते हो अच्छी तरह से देखना समझी तुम भीया ये कैब किसने बुक की थी आपने अच्छा तुम जाएगा कौन अब इसमे आप भी जाओगे भीया अन जी सुन लिया पत्तमीज अराम से मैडम तोड़ा इस लड़की का फोन तो इधरी रह गया भी अब एक मिन टोकना में बस अभी आया अरे मैडम सुनिए वो सुनिए तो अब तु मेरा पीछा कर रहे हो एक मिनट इनने मुझे ऐसी वसी लड़की तो नही समझा है न अरे मैडम मैं तो यह फोन फोन तुम ही कह लगता है मैं तुम्हे अपना फोन नमबर दूँगी ऐसा ने निकल जा चुपचाप यहां से अरे वो आप ही का फोन ता अपना ही फोन फेक दिया अरे हर लड़का एक जयासा नहीं होता है और मैं आपका नमबर नहीं मांगने के लिए था आपकी मदद करने के लिए था भाईया माँ बोलो क्या हुआ वो मैं आपको सॉरी बोलना चाहते थी और आपसे एक चोटी सी हर्प भी चाहिए बदे क्या हल्प कर सकता हूं मेरा इंटर्व नहीं है तो क्या आप मुझे वहां तक ड्रॉप करवा सकते हैं प्लीज कुए बात में बट जी आप थैंक्यू चाहता हुसने के जर्वत नहीं है अब पसले नहीं प्लीज इचा ठीक है साड़ी प्लीज क्लीज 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 झाल झाल